हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel clear civil exam में। दोस्तों, आज के लेक्चर में हम लोग समझेंगे mountain ranges and hills of south and central India. इसके माध्यम से हम लोग जानेंगे कि जो आपके दक्षिण तथा मध्य भारत में पर्वत श्रृंखलाएँ तथा चोटियाँ। कल के लेक्चर में हम लोगों ने जहाँ देखा था नॉर्दर्न माउंटेन्स, इसको हम लोगों ने चार पैरेलल भागों में बांट करके समझा था। इसी कड़ी में हम लोग आगे देखते हैं कि किस तरीके से Central लैंड जो आपकी तीन भागों में विभाजित है, तीन भागों में विभाजित है Central लैंड, इसको हम लोग कहते हैं Central हाईलैंड, उसके बाद शिलोंग प्लेट्यू तथा डेक्कन प्लेट्यू। इस तरीके से ये तीन भागों में विभाजित है। ठीक है, यानी कि आपकी Central हाईलैंड, शिलोंग प्लेट्यू तथा डेक्कन प्लेट्यू। अगर हम लोग Central हाईलैंड की बात करें तो Central हाईलैंड में आपका अरावली की पहाड़ियाँ आ जाती हैं, विंध्याचल की पहाड़ियाँ तथा राजमहल हिल्स। ये तो आपकी हो गई पहाड़ियाँ। इसके साथ साथ प्लेट्यू वाला रीजन भी आता है। प्लेट्यू वाले रीजन में हम लोग देखें तो मालवा का plateau, Bundelkhand plateau, Baghelkhand plateau तथा छोटा नागपुर प्लेट्यू, ये आपके हो गए पठारी रीजन तथा आपके पहाड़ी रीजन में अरावली, विंध्याचल तथा राजमहल। अगर इसी का विस्तार देखें तो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में आपका होता है जिसको हम लोग कहते हैं स्लैंग, शिलोंग प्लेट्यू। तो शिलोंग प्लेट्यू में आपके गारो, खासी, जयंतियाँ पहाड़ियाँ मिलती हैं। और इसी तरीके से अगर हम लोग देखें डेक्कन प्लेट्यू में, तो डेक्कन प्लेट्यू में आपकी जो पहाड़ियाँ हैं उसमें अगर सबसे प्रसिद्ध पहाड़ी देखी जाए तो वो है आपकी सतपुड़ा की पहाड़ियाँ। ठीक है, इसी में अगर इसके पठारों को देखें तो बस्तर का पठार, कर्नाटक पठार, तेलंगाना का पठार, ये सब आपके हैं सेंट, आपका पाया जाता है डेक्कन प्लेट्यू में। ठीक है, तो एक एक करके हम लोग इनको जानेंगे। हालाँकि हम लोगों की जो सीरीज है उसमें हम लोग देख रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो लास्ट ईयर में पूछे थे ghatnachakra के थ्रू, लेकिन हम लोग थोड़ा उसके बेसिक अंडरस्टैंड भी अपना देखेंगे क्योंकि बेसिक अंडरस्टैंड भी इन टॉपिक की होना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग सबसे पहले पहाड़ियों को देखेंगे इस मैप के थ्रू कि कौन सी पहाड़ी कहाँ तक उसका विस्तार है और उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हम लोग, अ, समझेंगे आपकी जो है अरावली की पहाड़ी, अरावली की पहाड़ी अगर इसका विस्तार देखें तो ये राजस्थान से शुरू होकर के ये विस्तार आपका करती है हरियाणा और ये दिल्ली तक जाती है। दिल्ली में इसको दिल्ली रिज या रिज नाम से इसको जो आपकी राष्ट्रपति भवन है ये आपका रायसीना हिल्स इसी इन्हीं पहाड़ियों पर स्थित है। ठीक है, अगर इसकी सबसे ऊँची चोटी के बारे में देखा जाए तो इसकी सबसे ऊँची चोटी है उसको हम लोग गुरु शिखर कहते हैं, जो राजस्थान में प्रेजेंट है। इसकी अगर ऊंचाई देखी जाए तो इसकी ऊंचाई है seven seven hundred twenty two metres Guru Shikhar. और इसी पहाड़ी को अगर देखा जाए तो इसी पहाड़ी पे माउंट आबू जो दिलवारा का टेंपल है वो भी यहीं पर स्थित है राजस्थान में। ठीक है, जैन का मंदिर है, जैन लोगों का ये सबसे ऊँचा मंदिर है। ये आपकी अगर पहाड़ी देखी जाए तो विश्व की सबसे प्राचीनतम पहाड़ियों में इसको रखा जाता है, इसीलिए इसको ओल्डेस्ट फोल्डेड माउंटेन भी कहते हैं। तो ये आपकी हो गई अरावली की पहाड़ियाँ। इसका अगर विस्तार देखें तो राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, दिल्ली रिज नाम से प्रसिद्ध है, यहीं पर रायसीना हिल्स भी हैं आपकी, और सबसे ऊँची चोटी आपकी है गुरु शिखर। इसके बाद हम लोग देखते हैं दूसरी आपकी जो पहाड़ी है उसको हम लोग कहते हैं विंध्याचल की पहाड़ियाँ। विंध्याचल की पहाड़ियाँ अगर इसको देखा जाए तो ये आपकी आ, मिलती है मध्य प्रदेश वाले रीजन में, मध्य प्रदेश के रीजन में, और इसका थोड़ा बहुत विस्तार गुजरात में भी है, थोड़ा बहुत इसका विस्तार गुजरात में भी है। अगर इसका इस पहाड़ियों से निकलने वाला जो विस्तार है उसको हम लोग कहते हैं कैमूर पहाड़ियाँ। कैमूर पहाड़ियाँ जिनका अगर विस्तार देखें तो ये यूपी और मेनली बिहार वाले रीजन में है। ठीक है, अगर इसकी सबसे ऊँची चोटी देखें तो इसकी सबसे ऊँची चोटी है उसको हम लोग कहते हैं सद्भावना, सद्भावना चोटी के नाम से या सद्भावना शिखर के नाम से जानते हैं, जिसकी अगर ऊंचाई देखें तो सेवन फाइव टू मीटर्स है। ये आपको यहाँ पर सब मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप जब इसका एक्सप्लेनेशन, इसका जब एक्सप्लेनेशन देखेंगे तो यहाँ पर आपको चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई होंगी, लेकिन हम आपको शॉर्ट्स में यहाँ पर, शॉर्ट में आपको यहाँ पर बताते हुए चल रहे हैं। तो ये आपकी हो गई विंध्याचल की पहाड़ियाँ। इसके बाद आपकी है राजमहल की पहाड़ियाँ। ये है आपकी इसके बाद राजमहल की पहाड़ियाँ। राजमहल की पहाड़ियाँ आपकी झारखंड और वेस्ट बंगाल वाले रीजन में पाई जाती हैं। जो आपकी राजमहल की पहाड़ियाँ हैं वो झारखंड और वेस्ट बंगाल वाले रीजन में पाई जाती हैं। ठीक है, अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं प्लेट्यू। प्लेट्यू कौन-कौन से हैं Central इंडिया में? तो प्लेट्यू में आपका सबसे पहला है मालवा का प्लेट्यू, जिसके, जिसका अगर विस्तार देखा जाए तो ये आपका एमपी में मिलता है, मालवा का प्लेट्यू। ठीक है, इसका थोड़ा बहुत रीजन जो दक्षिणी वाला भाग है ये यूपी में भी मिलता है। इसके बाद आपका है बघेलखंड।
बघेलखंड का पूर्व, बघेलखंड का जो विस्तार है वो पूर्वी एमपी में है। इसके बाद आपका है छोटा नागपुर। छोटा नागपुर तो आप समझ ही सकते हो कोयला की खानों के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। इसका अगर विस्तार देखा जाए तो आपका ये झारखंड और वेस्ट बंगाल में पाया जाता है। झारखंड और वेस्ट बंगाल में इसको दो भागों में बांटते हैं। इसका जो उत्तरी भाग है उसको हम लोग कहते हैं हजारीबाग के पठार, और जिसको दक्षिणी भाग कहते हैं हम लोग रांची पठार। ये मिनरल रिच एरिया है बहुत ही, ठीक है। तो ये आपके हो गए कुछ पठारी रीजन, और इसके साथ साथ हम लोगों ने देखा पहाड़ी रीजन, ठीक है। इसी का अगर विस्तार देखें, इसी का अगर पार्ट देखें, वो आपका नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जाता है। यहाँ पर ये मालदा का गैप मिलता है, इसी गैप को हम लोग पार करके जाएंगे तो हमको लगे-, मिलेगा शिलोंग प्लेट्यू। शिलोंग प्लेट्यू में आपकी जो प्रसिद्ध पहाड़ियाँ हैं उनको हम लोग कहते हैं गारो, खासी और जयंतियाँ। गारो, खासी, जयंतियाँ ये आपकी मेघालय की ट्राइब्स हैं, उन्हीं के नाम, नाम पर इन, अ, चोटियों का नाम पड़ा है, उनको हम लोग कहेंगे गारो, खासी और जयंतियाँ। इसके साथ साथ हम लोग और भी चोटियाँ देख लें, हिल्स देख लें, तो इसमें आपकी है डाफला हिल्स, आपकी है मिसमी हिल्स, नागा हिल्स, तो ये कुछ प्रसिद्ध हिल्स हैं आपकी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन्स की, ठीक है। तो ये आपका हो गया सेंट्रल हाईलैंड्स, शिलोंग प्लेट्यू तथा डेक्कन प्लेट्यू, ये आपका पूरा रीजन इसमें, ये आपका इसमें हम लोग अभी देखते हैं डेक्कन प्लेट्यू को। तो, तो डेक्कन प्लेट्यू में जो अगर डेक्कन प्लेट्यू की प्रसिद्ध चोटियों, अ, प्रसिद्ध पहाड़ियों के बारे में देखें तो आपकी डेक्कन प्लेट्यू की प्रसिद्ध पहाड़ियां हैं, जिसमें आपकी है सतपुड़ा, सतपुड़ा की पहाड़ी है जो आपकी पाई जाती है मध्य प्रदेश तथा महाराष्ट्र का बॉर्डर बनाती है। इसका अगर विस्तार देखें तो इसके विस्तार को हम लोग कहेंगे महादेव तथा मैकाल की हिल्स। इसकी अगर सबसे ऊंची चोटी है तो इसकी सबसे ऊंची चोटी को हम लोग कहते हैं धूपगढ़। धूपगढ़ इसकी सबसे ऊंची चोटी है। और ये यहीं सतपुड़ा रीजन से, इसी के मध्य से मध्य प्रदेश और राजस्थान के मध्य सीमा बनाती हुई आपकी नर्मदा नदी निकलती है, जो बेस्ट फ्लो करती हुई सब भारत की सबसे बड़ी नदी मानी गई है, जिसको बेस्ट फ्लो में जाना जाता है, उसको हम लोग कहते हैं नर्मदा। और इसके साथ साथ एक नदी और है आपकी ताप्ती नदी, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं और भी दूसरी जो पहाड़ियाँ इसकी यहाँ पर प्रसिद्ध हैं। इसमें अगर देखा जाए तो आपकी वेस्टर्न घाट्स, जो आपके पश्चिमी घाट्स हैं, इनको अ, महाराष्ट्र और कर्नाटक वाले रीजन में सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है। इसका अगर विस्तार देखें तो गुजरात से शुरू होता है वेस्टर्न घाट्स का, गुजरात के बाद ये महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद ये गोवा, गोवा के बाद कर्नाटक, कर्नाटक के बाद तमिलनाडु और ये फिर केरला। तो यानी कि इस तरीके से ये छह राज्यों से होकर के गुजरता है। इसी तरीके से अगर ईस्टर्न घाट की पहाड़ियाँ देखें, ईस्टर्न घाट की पहाड़ियाँ, ईस्टर्न घाट की पहाड़ियाँ आपकी स्टार्ट होती हैं उड़ीसा से, उड़ीसा के बाद ये आंध्रा, आंध्रा के बाद तेलंगाना और तेलंगाना के बाद ये पहुंचती हैं तमिलनाडु में। तो इनका विस्तार चार राज्यों में। अगर हम लोग इनके दोनों का टच होती हुई सीमा देखें तो टच होती हुई सीमा को जो कराती है उसको हम लोग कहते हैं नीलगिरी की पहाड़ियाँ। उसको हम हम लोग अभी समझेंगे जब हम लोग साउदर्न रीजन की पहाड़ियों को पढ़ेंगे। तो इस तरीके से हम लोगों ने समझ लिया कि इस तरीके से Central हाईलैंड, शिलोंग प्लेट्यू और डेक्कन प्लेट्यू आपस में डिवाइडेड हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग पहुंचते हैं साउथ की पहाड़ियों पर। तो साउथ की पहाड़ियों के बाद तो साउथ की पहाड़ियों में आपकी जो सबसे प्रसिद्ध पहाड़ी है उसको हम लोग कहते हैं नीलगिरी की पहाड़ियाँ। साउथ की पहाड़ियों में अगर सबसे कोई प्रसिद्ध पहाड़ी है तो उसको हम लोग कहते हैं नीलगिरी की पहाड़ियाँ। जिस उस पहाड़ियों का अगर विस्तार देखा जाए तो आपका कर, कर्नाटक, केरला तथा तमिलनाडु में है। कर्नाटक, केरला तथा तमिलनाडु में है। अगर इसकी सबसे ऊंची चोटी देखी जाए तो इसको हम लोग कहते हैं डोडा बेटा। इसकी सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेटा। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी को हम लोग कहते हैं अनाई मुड़ी। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी को हम लोग कहेंगे अनाई मुड़ी। इसका अगर जो पहाड़ी पे इसका विस्तार है उसको हम लोग कहते हैं अन्ना मलाई की पहाड़ियाँ। इस पे पाई जाती है अनाई मुड़ी की चोटी। अगर इसकी ऊंचाई पूछी जाए तो इसकी ऊंचाई है छब्बीस नाइन्टी फाइव मीटर्स, छब्बीस नाइन्टी फाइव मीटर्स। ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। और जो आपकी नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं ये आपकी ईस्टर्न घाट्स और वेस्टर्न घाट्स को आपस में टच कराती हैं, ठीक है। तो ये आपकी कुछ प्रसिद्ध पहाड़ियाँ थी जो दक्षिण भारत की थी। इसके साथ साथ अगर आपको पढ़ना है तो आपकी हैं महेंद्रगिरी की पहाड़ियाँ जो उड़ीसा रीजन में पाई जाती हैं। इसके बाद आए आपकी कार्डमम की पहाड़ियाँ जो, जो आपकी केरला और तमिलनाडु में पाई जाती हैं। इसके साथ साथ सेबरोई की पहाड़ियाँ, नल्ला मलाई, जवादी, इस ये कुछ आपकी इंपॉर्टेंट और जो बार बार उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस तरीके की आपकी पहाड़ियाँ पाई जाती हैं जो आपकी दक्षिण भारत में स्थित हैं। तो इस तरीके से कुछ आपने हम लोगों ने Central तथा दक्षिण भारत की पहाड़ी पहाड़ियों का विस्तार देखा, उसके साथ साथ प्लेट्यू का विस्तार देखा। तो यहाँ पर हम लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है इससे रिलेटेड जो आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। और हम आपसे बार बार कह रहे हैं अगर आपको ये सब अंडरस्टैंड करना है तो आपको एक बार बेसिक बुक्स और स्टैंडर्ड बुक्स को मिलाकर पढ़ना पड़ेगा इस कंपटीशन के लिए। इसके साथ साथ अगर आप एनसीईआरटी फॉलो कर सके तो बहुत ही बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो हम लोगों का मेनली फोकस यहाँ पर रहेगा क्वेश्चंस पे। तो हम लोग देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन इस टॉपिक का, ठीक है। इसमें पूछा गया which of the following is the oldest mountain range is India. अब देखिए अभी हमने देखा था सबसे ओल्डेस्ट माउंटेन आपका कौन सा है, अरावली। इसको हम लोग प्री कैम्ब्रियन टाइम का माना जाता है, सबसे ओल्ड है, ओल्डेस्ट एंड फोल्डेड माउंटेन्स है, विश्व के सबसे ओल्डेस्ट माउंटेन्स में गिना जाता है अरावली। इसकी सबसे ऊंची चोटी हमने लोगों ने देखी थी। इसकी सबसे ऊंची चोटी में हम लोगों ने जब देखा था तो वहाँ पे माउंट एवरेस्ट, वो माउंट आबू का पहाड़ भी, माउंट आबू का मंदिर, दिलवाड़ा का मंदिर भी स्थित था। इसकी सबसे ऊंची चोटी हम लोगों ने उसको हम लोग गुरु शिखर कहते थे, जिसकी ऊंचाई थी सत्रह सौ बाईस सेंटी, वो सत्रह सौ बाईस मीटर था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका।
Of the following mountain system of India is the oldest. फिर आपका रिपीटेड क्वेश्चन है, अरावली हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in which of the following states are the Aravalli ranges located. तो अभी हम लोगों ने देखा था कहाँ कहाँ में लोकेटेड था, तो मेनली अगर लोकेटेड देखा जाए तो ये राजस्थान है। अगर इसका विस्तार पूछा जाए तो हरियाणा, दिल्ली, दिल्ली में रायसीना हिल्स जहाँ राष्ट्रपति भवन पाया जाता है, और कुछ इसका हिस्सा गुजरात में भी है, ठीक है। तो ये आपका हो गया अरावली। अगर अगला क्वेश्चन देखो, चौथा क्वेश्चन क्या है, the oldest mountain range in India. तो ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज फिर पूछ लिया तो यहाँ पर आपका फिर हो जाएगा अरावली। ये रिपीटेड क्वेश्चन है, देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूपीपीसीएस मेंस 2017, 2014, 2010, 1995, एमपीपीएस, हर जगह ये क्वेश्चन पूछा गया। अगला क्वेश्चन, छठवां क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, among, among the followings which mountain range is the oldest. फिर रिपीटेड है, अरावली होगा। सातवां क्वेश्चन देखो, approximate age of Aravalli ranges. अभी हम लोगों ने पढ़ा था 570 ईयर्स बिफोर का है ये, इसको हम लोग प्री कैम्ब्रियन कहते हैं, तो ये आपका आंसर सी हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, which of the following is the example of residual mountain. Residual mountain का इसमें से कौन एग्जाम्पल है? तो रेसिडुअल माउंटेन का एग्जाम्पल है आपका अरावली। रेसिडुअल का मतलब इस तरीके से समझ सकते हो, जो डिनोडेशन होता है विंड्स के द्वारा चीज़ें इकट्ठी होती हैं, आपकी डिग्रेडेशन होना चाहिए किसी चीज़ का, इकट्ठा होता रहता है और ये वो इकट्ठा होते होते एक ज़मीन का हिस्सा बना लेता है, और ये जब ज़मीन का हिस्सा एक ऊपरी सतह पर उठ जाता है तो इसी को हम लोग कहते हैं, इसमें आपका विंड के द्वारा इकट्ठी की हुई चीज़ें हों, वॉल्केनिक के द्वारा जो लावा निकलता है उसके बाद चीज़ें इकट्ठी की गई हों, उन्हीं से बन के तैयार होते हैं, उनको हम लोग कहते हैं रेसिडुअल माउंटेन्स, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल आपका किसका है, अरावली का। क्वेश्चन नंबर 9 है, which of the following is the highest peak in South India. तो अभी हम लोगों ने देखा था सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी थी आपकी, ऑप्शन देखो, अनाईमुडी, डोडाबेटा, अमरकंटक, महेंद्रगिरी। तो अनाईमुडी और डोडाबेटा, इसमें कंफ्यूजन मत होना। डोडाबेटा आपकी सबसे ऊँची चोटी है, वो कहाँ पर पाई जाती है, नीलगिरी पे, लेकिन इसका आंसर होगा अनाईमुडी, अन्नामलाई पे पाई जाने वाली सबसे ऊँची चोटी। अगर इसकी ऊंचाई पूछे तो 2695 है, ठीक है, 2695 मीटर अनाईमुडी हो जाएगा, ठीक है। और अगर डोडाबेटा की पूछेगा तो छब्बीस छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस छब्बीस मीटर, तो सबसे ऊँची छब्बीस नाइन्टी फाइव अनाईमुडी। क्वेश्चन नंबर 9 का आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देख लो, अगला क्वेश्चन है, which of the following is the highest peak of South India. तो अभी आंसर देखा था हम लोगों ने, अनाईमुडी हो जाएगा। अगला question, the highest peak of the Indian peninsular is Anamudi. Peninsular का मतलब साउथ इंडियन रीजन वाला है, तो फिर इसका अनाईमुडी हो जाएगा। अगला question, Kodaikanal is situated in which hill. Kodaikanal situated in which hill, तो वो हिल का पूछ रहा है, तो इसमें आंसर आपका हो जाएगा, अगर इसके आंसर को देखोगे तो पलानी हिल्स पे पाया जाता है। तो इसमें अगर एक्सप्लेनेशन देखो, Kodaikanal is a city in which Palani hills of Dindigul district. Dindigul के अभी आपने लॉक्स देखे होंगे, ताले, तालों को अभी जीआई टैक्स भी मिला है, ठीक है। और कनाईकल के इसमें स्थित है, तो ये कहाँ पर स्थित है आपका? पनाली हिल्स पर। ये आपका छत्तीसगढ़ पीसीएस 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 12। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, पलानी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। इसमें आप लोगों को मैच द फॉलोइंग करना पड़ेगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मैच द फॉलोइंग. इसमें अगर दो भी पता होंगे क्वेश्चन कर ले जाओगे। इसमें सबसे पहला है केरला, तो आपको पता होना चाहिए केरला में आपकी कौन सी होगी? अनाईमुडी, दक्षिण भारत की सबसे ऊँची चोटी। अगर एक का तीसरा देखो तो ऑटोमेटिक क्वेश्चन आंसर आपका सी हो गया, लेकिन फिर भी हम लोग इस पर मैच कर लेते हैं। अब अनाईमुडी हो गया आपका केरला में, तो तमिलनाडु आपकी कहाँ पे है? डोडा बेटा, यानी कि नीलगिरी की सबसे ऊँची चोटी, तो डी का हो गया आपका पहला। फिर उसके बाद नागालैंड है, तो नागालैंड आपकी, नागालैंड आपकी कहाँ होगी? इसमें होगी आपकी सरामती, और आपकी उत्तराखंड होगी तो उत्तराखंड में आपकी है नंदा देवी। इस तरीके से आप मैच कर सकते हो। इसमें आप अगर आपको एक भी पता होता आपका आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन देखो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The Narmada and Tapti rivers flanks, मतलब फ्लो करते हैं किसके मध्य में? तो आपकी देखो ऑप्शन दिया उसने विंध्या माउंटेन्स, सतपुड़ा रेंजेस, फिर उसके बाद ऑप्शन दिए हैं आपके राजमहल हिल्स तथा अरावली हिल्स। तो अभी हम लोगों ने आपको बताया था सतपुड़ा, जो सतपुड़ा की पहाड़ियां हैं उसके मध्य से होकर के आपकी नर्मदा और ताप्ती की नदियां बहती, जो वैली बनाती हुई, डीप वैली बनाती हुई आपकी वेस्टर्न रीजन में बहती हैं। इंडिया की सबसे लंबी जो नदी है जो वेस्टर्न साइड में बहती है उसको हम लोग नर्मदा कहते हैं, तथा जो आपकी दूसरी नदी है उसको हम लोग ताप्ती कहते हैं। ये आपके अमरकंटक से निकलती हैं। तो आपका आंसर यहाँ हो जाएगा आपका सतपुड़ा की पहाड़ियाँ, ठीक है, ये बी ऑप्शन था इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। Consider the following reliefs feature and the correct the west to eastward sequence पूछ रहा है उसमें, वेस्ट टू ईस्टवर्ड सीक्वेंस। तो वेस्ट टू ईस्टवर्ड का सीक्वेंस यानी कि इस तरीके से ये पूछ रहा है, यहाँ से लेकर के वेस्ट टू ईस्ट की तरफ इन रेंजेस को किस तरीके से हम लोग रखेंगे। तो इसमें सबसे पहले महादेव रेंजेस, फिर है मैकाल रेंजेस, फिर है आपका छोटा नागपुर, फिर है आपका खांसी, खांसी की पहाड़ियाँ। तो आपको पता होना चाहिए खांसी की पहाड़ियाँ आपकी कहाँ पे पाई जाती हैं? नागालैंड में, नागालैंड वो मेघालय में, सॉरी मेघालय में पाई जाती है। तो ये आपकी सबसे नॉर्दर्न, सबके ईस्टर्न मोस्ट हो जाएगी। तो जब सबसे ज़्यादा ईस्टर्न मोस्ट होगी तो ऑटोमेटिकली आपके ऑप्शन सी और ऑप्शन बी एलिमिनेट हो जाएँगे। अब आप, आपका ऑप्शन बचा है ए और डी। उसके बाद देखो छोटा नागपुर आपका कहाँ पाया जाता है? झारखंड तथा वेस्ट बंगाल वाले रीजन में, ये भी ईस्टवर्ड है, ठीक है। और क्योंकि मैकाल आपका छत्तीसगढ़ में पाया जाता है तो ये आपका उससे वेस्टर्न है, तो आपको तीसरा रखना पड़ेगा। तो आपको तीसरा कहाँ पर रखना पड़ेगा? खासी के बाद आपका तीसरा हो जाएगा, तो चार, उसके बाद तीन आ रहा, तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा ए सही, ठीक है। क्योंकि छोटा नागपुर झारखंड में, मैकाल आपका छत्तीसगढ़ में और महादेव आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ वाले रीजन में। तो सबसे वेस्टर्न महा-, महादेव, फिर आपका मैकाल, फिर छोटा नागपुर, फिर आपका खांसी। इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अब अगला ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर 16, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 में क्या है, Which one of the following is the correct sequence of the given hills starting from north and going toward the south? तो नॉर्थ से स्टार्ट करना और साउथ के बाद टुवर्ड से जाना, यहाँ से शुरुआत और साउथ की तरफ जाना। तो इसमें देखो सबसे पहले कैसे हम लोग कर सकते हैं, नल्ला मलाई, नीलगा, नीलगा, फिर आपकी जवादी, फिर अनाई मलाई, ठीक है। इसका ऑप्शन देखो, अन्नामलाई, जवादी, नीलगिरी, फिर आया आपकी नल्ला मलाई, फिर आपकी है नल्ला मलाई, जवादी, नीलगिरी, फिर है आपकी अनाईमुडी। तो देखो अभी हम लोगों ने समझा था जो आपकी जवादी की हिल्स हैं, जवादी की हिल्स आपकी हैं आंध्र प्रदेश, और आपकी जो नल्ला मलाई की हिल है आई आपकी है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश वाले रीजन में, तो ऑटोमेटिक ये आपकी नॉर्थवर्ड पाई जाएँगी, ठीक है, ये आपकी नॉर्थवर्ड पाई जाएगी। और आपकी जो हमने अनाईमुडी देखी थी, अनाईमुडी क्या थी, ये आपकी केरल में है, तो केरल आपका साउथ वेस्ट साउदर्न मोस्ट हो जाएगा, तो और जहाँ पे भी आपका अनाईमुडी मिल जाएगा आंसर आपका हो जाएगा। तो ये आपका सी ऑप्शन सही है, क्योंकि देखो ऐसा है अगर आपको दो तीन ऑप्शन पता है क्वेश्चन आप कर ले जाओगे, क्योंकि एलिमिनेशन फैक्टर बहुत बिगेस्ट फैक्टर है जो आपका काम करता है पीसीएस लेवल और यूपीएससी लेवल के एग्जामिनेशन में, क्योंकि आपको हर फैक्ट रटे नहीं होंगे, अगर फैक्ट आप हर रट नहीं सकते हो तो एलिमिनेशन फैक्टर आपके लिए सबसे बड़ा काम करने वाला साबित हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन सत्रह देखते हैं, Which of the following hills are found where the Eastern Ghats and Western Ghats meet. अभी हम लोगों ने बताया था ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट के लिए, ये आपका वेस्टर्न घाट है, ये आपका ईस्टर्न घाट है, ये आपका तमिलनाडु वाले रीजन में मिल रहा है, इसको हम लोग कहते हैं नीलगिरी की पहाड़ियाँ, यहाँ पर मिलता है आपका ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट। तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगी। इसकी सबसे ऊँची चोटी डोडा बेटा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following mountain peak is not situated in Eastern Ghat. Mountain peak पूछ रहा है कि जो आपकी साउथ में नहीं, ये आपका राजस्थान पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन है। इसमें देखो गलीकोंडा, साथेर, सिंक्राम, गुट्टा, मडुगुल्ला, कोंडा। देखो ये क्वेश्चन इस तरीके के एक आध क्वेश्चन आपको मिल जाएँगे, लेकिन हम तो यही कहेंगे कि छोड़ सकते हो, क्योंकि ये इस तरीके के फैक्ट हैं जो हम लोग नहीं रट सकते हैं हर चीज़। तो इसमें अगर ऑप्शन के हिसाब से देखेंगे तो सातेर इसका आंसर हो जाएगा, तो इसका कुछ ज़्यादा हम लोगों को सोचना भी नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है at which of the following hills the Eastern Ghats join the Western, तो ऑप्शन फिर आपका नीलगिरी हो जाएगा। अगला question which one of the following lies at the junction of Karnataka, Kerala and Tamil Nadu, तो आपकी कौन सी है, नीलगिरी की पहाड़ियाँ, जो आपकी तमिलनाडु, कर्नाटक और केरला में पाई जाती हैं। अगला question Nilgiri mountains ranges lies in Tamil Nadu, simple question है, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटक में पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है इसमें देखो Indian Oceanist discover the high mountains with a height of 1505 meter at the bottom of Arabian Sea about 455 west south west from Bombay. The mountain is called. मतलब ये इसका कहने का मतलब है कि अरेबियन सी में एक माउंटेन्स पाया गया है जिसकी अगर ऊंचाई देखो तो 1505 मीटर्स है। इस, इस माउंटेन को हम लोग कहते हैं रमन सागर माउंटेन। इसके बारे में पढ़ लें। इंडियन ओशियनिस्ट जो समुद्र खगोलीय समुद्र विज्ञान है उन्होंने आपका अरेबियन सी में पाया है इस बेसिन को। यहाँ से हम लोग तेल वगैरह भी निकाल सकते हैं। ये आपका मुंबई वाले रीजन में पाया जाता है। इसको हम लोग कहेंगे रमन सागर माउंटेन। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर तेईस, which one of the following statement is not correct. इसमें कौन सा करेक्ट नहीं है? तो इसमें क्वेश्चन है the Western Ghats are relatively high in the in their northern region, the Anaimudi is the highest peak in the Western Ghats, Tapti river lies to the south of Satpura, सही है। इसमें पूछ रहा है the Narmada and the Tapti rivers valley are said to old rift valley, ये भी सही है। तो ये ऑप्शन दोनों सही है। The Anaimudi is the highest peak of Western Ghat, बिल्कुल सही है, आपने देखा। लेकिन इसमें ये देखो the Western Ghats are relatively high in northern region. अब देखो दोनों क्वेश्चन कॉन्ट्राडिक्टरी हो रहे हैं नहीं, दोनों ऑप्शन कैसे देखो, ये आपका इंडिया, ये आपका वेस्टर्न घाट है। अब वेस्टर्न घाट में तुम लोग एक बात बताओ, अगर वेस्टर्न घाट की सबसे ऊँची चोटी अनाईमुडी है, तो अगर अनाईमुडी सबसे ऊँची चोटी है तो इसका पहाड़ भी जो चोटी उठी हुई होगी, ये रीजन ऊँचा होगा कि नहीं होगा, ऑटोमेटिक देखो। लेकिन यहाँ पे कि वो क्या कह रहा है, वो नॉर्थ साइड सबसे ऊँचा है, तो नॉर्थ साइड ऊँचा हो ही नहीं सकता, साउथ का ऊँचा होगा तभी यहाँ से ऊंचाई कम होती गई होगी और नॉर्थ साइड ये इसके कंपेरिजन में ये नीचा ही होगा, लोअर होगा, लोअर साइड होगा। तो इसका ऑप्शन ए आपका गलत हो जाएगा। कॉन्ट्राडिक्टरी अगर एक चीज पता थी आंसर आप कर ले जाते, ठीक है। अब question number 24, which one of the following mountain ranges is spread over only one states in India. इसमें से कौन सी रेंज है जो केवल एक स्टेट्स में पाई जाती है? अगर आपकी अरावली देखें तो अरावली क्या है, अरावली आपकी देखो राजस्थान में है, उसका कुछ हिस्सा गुजरात में भी है, उसका कुछ हिस्सा हरियाणा में भी है और दिल्ली तक जाता है, तो ये तो एक राज्य में नहीं हुई। सतपुड़ा आपकी मध्य प्रदेश और आपकी महाराष्ट्र के मध्य में सीमा बनाती है। इसी के साथ अगर ऑप्शन डी देखें सह्याद्री, सह्याद्री आपकी वेस्टर्न घाट्स को ही महाराष्ट्र और कर्नाटक में सह्याद्री कहते हैं। इसको हम लोगों ने पढ़ा था, ये पाँच स्टेट से होकर गुजरता है। इसका आपका है गुजरात, फिर है आपका महाराष्ट्र, फिर आपका है गोवा, फिर है आपका कर्नाटक, तमिलनाडु और केरला। सॉरी, ये छह राज्यों से होकर गुजरता है, ठीक है। लेकिन आपकी जो अजंता की पहाड़ियाँ हैं, ये आपकी अजंता की पहाड़ियाँ केवल और केवल महाराष्ट्र में पाई जाती है, तो ऑप्शन सी आपका गलत हो जाएगा। Question number 25, Western Ghats in Maharashtra and Karnataka is known as. Western Ghats को हम लोग क्या कहते हैं?
तो अभी हम लोगों ने सह्याद्री देखा, तो ये हम लोग इसको क्या कहेंगे, सह्याद्री कहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, select from the code given below and the correct location sequence of the following hills proceeding from south to north, यानी कि इसको हम लोगों को बताना है साउथ से लेकर के नॉर्थ वर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। तो साउथ से नॉर्थ वर्ड में देखें तो सबसे पहले आपकी सतमाला की हिल्स, फिर आपकी कैमूर हिल, फिर आपकी पीर पंजाल रेंजेस, फिर आपकी नागा रेंजेस। अगर आपको कुछ भी नहीं पता है लेकिन आपको इतना तो पता ही होगा, कल हम लोगों ने बताया था पीर पंजाल रेंजेस ये आपकी कहाँ पाई जाती है, हिमालयन रीजन में, तो ऑटोमेटिक ये आपका सबसे नॉर्थ में होगी, तो तीसरा सबसे नॉर्थ में, तो तीसरा देखो केवल एक ऑप्शन में तीसरा नॉर्थ में सबसे पीछे रखा गया है, तो ऑप्शन यहाँ पे यही सही हो जाता है। फिर उसके बाद हम लोग देखें तो सतमाला ये आपकी आंध्रा और तेलंगाना वाले रीजन में, इसके बाद कैमूर जो आपकी, अ, सतपुड़ा जो आपकी विंध्याचल रेंज है उसका ही विस्तार है, जो यूपी और बिहार में इसको लोग हम लोग कैमूर कहते हैं, और पीर पंजाल हिमालय और नागा तो आपकी नागालैंड में है ही। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। हम लोग क्वेश्चन देखते हैं अब अगला क्वेश्चन नंबर 27, Cardamom hills lie along the border of the state. Cardamom hills पूछ रहा है, तो कार्डमम हिल्स अभी हम लोगों ने देखा था कहाँ पे पाई जाती हैं, केरला तथा तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन है, the southern, the southern most ranges of India is, southern most ranges को हम लोग कार्डमम ही कहेंगे, ये आपकी कहाँ पर मिलती हैं दोनों, कहाँ पर लाइस होती हैं, तमिलनाडु और केरला में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वेयर आर सेवरॉय हिल्स, अभी हम लोगों ने देखा था सेवरॉय कहाँ पे थी, तमिलनाडु में, ठीक है। अगर वो जवादी पूछेगा तो आंध्रा तेलंगाना वाले में, कर्नाटक में नीलगिरी वाला, और ये तमिलनाडु और केरला में, केरला में आपकी अनामलाई ये वाला रीजन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका क्वेश्चन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर है थर्टी, थर्टी में देखो क्या पूछ रहा है वो, which of the following does not lie in Maharashtra. Maharashtra में इसमें से कौन नहीं है, Balaghat, Harishchandra range, Mandav hills, Satmala hills. तो इसकी आपकी है मांडव हिल्स। सतमाला हिल्स महाराष्ट्र और तेलंगाना वाले रीजन में, हरिश्चंद्र तो आपकी तमिलनाडु के वेस्टर्न घाट्स वाले रीजन में, और बालाघाट, पालघाट ये सब आपका इधर ही साइड मिलते हैं, ठीक है। बोर घाट आपका उधर है केरला वाले रीजन में, तो ये इस तरीके से घाट भी मिलते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका हो जाएगा मांडव। मांडव <clears throat> आपकी जो हिल्स है वो आपकी गुजरात में लोकेटेड है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने आज अपने टॉपिक को कंप्लीट किया। इस टॉपिक में हम लोगों ने कुल थर्टी क्वेश्चंस को देखा, उसके साथ साथ हम लोगों ने बेसिक्स भी देखा। तो आशा करते हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, तथा इसको कमेंट के साथ आप लोग हमारी जो भी कमियाँ रहें या जो भी हम और तर-, अच्छे तरीके से आपको बता सकें उसके बारे में बता सकें, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम लोगों से जुड़ा रहना चाहते हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।